आज हम A2 लेवल की बात करेंगे और इसमें जो questions आती हैं वो कैसे होते हैं कैसे उनकी answer देने हैं इसके बारे में तफसील से बात करेंगे कि language search में A2 में paper कैसा होता है language search का ये A2 का part 2 है और A2 जो है ये पाकिस्तानियों के लिए नहीं है शायद Indians के लिए हो या किसी और country जिस तरह फिल्पैन है या कोई और उनके लिए हो सकता है तो ये पाकिस्तानियों के लिए नहीं है लेकिन कुछ cases में इन के लिए भी होता है लेकिन UK spouse visa के लिए पाकिस्तानियों को A1 लेवल ही करना होता है आइदा शायद A2 लेवल हो जाए हमारा भी लेकिन फिलाल A1 चल रहा है और A2 जो है उसमें जो हमारा आज का पहला topic है वो है daily life अब यह first part है जिस तरह हमने A1 में first part देखा तो उसमें सिरफ 10 questions होते हैं और 10 questions में से भी 3 से 5 questions ही examiner पूछता है और इस से ज़्यादा नहीं पूछता क्योंकि उसके पास इतना time नहीं होता लेकिन A2 क्योंकि A1 से उपर का लेवल है तो इस वजह से इसमें examiner questions भी ज़्यादा पूछ सकता है और मुक्तलिफ topics पे पूछ सकता है ताकि आपकी vocabulary का पता चले और यह पता चले कि आप English कितनी अच्छी जानते हैं आप answer दे सकते हैं questions समझ सकते हैं तो यह सारी चीजें है A2 लेवल जो है यह इसलिए है अब A2 लेवल में जो सबसे पहला topic है वो है daily life अब आप यहां देख सकते हैं मैं zoom in कर देता हूँ आपके रिसानी के लिए जो daily life है इसमें हो गया क्या जी सबसे प अब कब जाकते हैं when time do you get up या wake up एक ही बात है तो इसका मतलब होता है जी आप किस वक्त जाकते हैं और इसका answer आपने कोई भी आपने दे दे देना time I wake up at 5 o'clock I wake up at 7 o'clock साथ में आपने in the morning बोलना है जब भी आपने कोई differentiate करना है सुबह और रात के वक्त यहां शाम के वक्त तो आपने अगर शाम की बात करने है तो in the evening अगर रात की बात करने है तो at night इसी तरह सुबह की बात है तो in the morning I wake up at 7 o'clock in the morning इस से अगला है what did you do last weekend अपने last weekend पर क्या किया आप कोई भी आप चीज बता सकते हैं I went to the cinema last time I played at last weekend किस weekend पर आप यह कह सकते हैं I went to the cinema last weekend यह cricket का यह कोई और I celebrated my birthday last weekend तो इन में से कोई भी आंसर दे सकते हैं इस से एकला question है what do you usually do at the weekends जो weekends होते हैं हफ़ते इतवार के दिन होते हैं आम तो पर उन में आप क्या करते हैं तो इसमें आप यह बता सकते हैं at the weekends I go to watch movie with my friend at the weekends usually I play cricket with my friends यह at the weekends I usually go to visit some places with my friends इन में से कोई एक आंसर जो आप असानी से जिसका जबाब दे सकें वो बोलें अगला question है what do you usually do at the weekends यह हो गया तीसरा स्वरी अब चोथा question how often do you see your friends how often do you see your friends का कि आप कब कबार अपने दोस्तों को मिलते हैं आप यह कह सकते हैं I daily see my friends I see my friends once in a week अब यह भी कह सकते हैं I see my friends after one day gap तो एक दिन का जो gap उसके बाद मैं अपने दोस्तों को मिलता हो इससे अगला जो हमारे पास topic है वो food and drink पर खाने पीने के मतलिक है खाने पीने के मतलिक जो पहला हमारे पास question है वो है which food is most popular where you live आप जिस जगा पर रहते हैं वहां popular food कौन सा है popular यह नहीं के महशूर ज्यादा लोग क्या कहता है मशूर आप पर popular का meaning लिया जाता है लेकिन जो ज्यादा चीज चल रही हो जिस महाश्रे में उसके लिए popular word यूज किया जाता है तो fast food is very popular food here in where I live आप ये भी कह सकते हैं ब्रियानी is very famous food where I live या popular कह लें famous कह लें इनमें से दोनों में से कोई भी आप word यूज कर लें How good are you at cooking? आप cooking में कितने अच्छे हैं? बहुत लड़कों के लिए यह असान होगा I am very good at cooking और लड़कों अगर लड़कों से भी यह स्वाल किया जाए तो आप कह दें के I am very good at cooking अब यहाँ examiner साथ एक और questions कर सकता है What are you good at? आप किस में अच्छे हैं? यानि कि क्या बनाने में अच्छे हैं? आप यह कह सकते हैं I am good at cooking biriyani I am good at cooking chicken curry कोई एक आप इनमें से select करके बता सकते हैं अगला जी question what's your favorite food and why? आपका favorite food कौन सा है और क्यों है? My favorite food is biriyani. मेरा favorite food biriyani है. अब why? वजा क्या है? Because it is very tasty. क्योंकि यह बहुत मज़ेदार है. It tastes so good. इसका जाएका बहुत अच्छा है. इसका जाएका बहुत अच्छा है. Yes, there are many foods that I don't like. अब यह कह सकते हैं, I don't like burger, I don't like pizza. यह कोई और food जो आपको पसंद नहीं है, जो मेरे माइन में भी नहीं आरा, आप बता सकते हैं. अब वो कह रहा है कि which one? वो फूड वो ही बताएगा जिसका आप English में नाम लेख सकते हैं. यह ना हो कि आप साग बोल दें और बाद में आपको साग की English ही ना है यह पालकी हैं जो भी. तो कुशिश कीजिए कि English वो ही इस्तमाल करें जो आपको आती है, उसी का जवाब दें. अपने जिने नहीं चीजें ऐसी ना लेके आया करें उसको इंप्रेस करने के लिए एक्जैमिनर को के बाद में आपके लिए मसला बाद जाए. अगला जो अगले questions है वो travel पे है, how do you usually travel around आप आम तोर पर किस तरह ही इर्दिगिर्द सफर करते हैं? तो I usually travel around on my car, मैं अपनी कार पर, या by my car, मैं अपनी कार पर सफर करता हूँ. या आप ये भी कह सकते हैं, I use public transport, mostly आजयाता तर मैं public transport यूज करता हूँ. इससे एकला question, what's the best way to travel in your area? सबसे बहतरीन तरीका कौनस है अगर आपके अरिया में travel करना हूँ. The best way to travel in my area is rickshaw, के मेरे area में travel करने का बहतरीन तरीका है, rickshaw है. अब ये भी कह सकते हैं, the best way to travel to my area is bike, bicycle है, या इसके लावा bus कह सकते हैं, car कह सकते हैं, जो भी आप कहना चाहें. Tell me about your last holy day, जो आपका last holy day था, हरी चुटी थी उसके बारे में बता रहा है. अब इसमें आपको तीन से चार लाइने, पांच लाइने बोलनी पड़ेगी. On my last holy day, I went to my friends, के मैं अपने दोस्तों से मिलने गया, then we decided to watch movie at cinema. So we bought some tickets and we went to watch movie. And we watched movie, the movie name was दिल जले या कोई भी आप नाम ले सकते हैं. इसी तरह अगर movie के मतलग मुश्कल लाग रहा है, तो आप cricket के मतलग बता दें के, दोस्तों के साथ cricket खेला इतनी देर तक खेलते रहे, तो उसमें चार लाइने या पांच लाइने जिसमें बहन जा है. इसे एकला question है, what do you always take with you when you go on holiday? जब आप holiday पर जाते हैं तो अपने साथ क्या लेके जाते हैं? तो आप खाने भीने के समान कहा सकते हैं, लेके जाता हूं साथ, I take my food and drink with me when I go on holiday. I also take my baggage including my dresses, my cloths, my shoes and everyday usable items that I take on holiday with me. तो ये questions हैं जी, part 1 के A2 level वालों के, अब आपको अच्छे तरीके से समझा आगी होगी के A2 और A1 level वालों का कितना difference है? तो इंशाला नेक्स्ट वीडियो में A2 पे हम बात करेंगे और A2 में अगली बात होगी, situations और role players पे, तो इंशाला नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए, अलाहाफाज.